Hi everyone, welcome back to Diksha's Education Hub. आज के इस लेक्चर में हम स्टडी करेंगे अबाउट Fungi. Fungi को अगर बोलें तो कवक भी बोल देते हैं हिंदी के अंदर। इसके कुछ फीचर्स देखे थे हमने फाइलम किंगडम Fungi के अंदर क्या क्या फीचर्स थे। एक बोला था कि इसमें सेल वॉल तो प्रेजेंट होती है, तो वो तो प्लांट सेल में भी प्रेजेंट होती है, और इनकी जो सेल वॉल थी वो किसी डिफरेंट कॉम्पोनेंट की बनी हुई थी, और वो कौन था? That was chitin. ठीक है, प्लांट सेल वॉल किसकी बनी थी? सेल्यूलोज की बनी हुई थी। दूसरी जो इसमें डिफ्रेंसिएशन आ गई कि ये प्लांट से क्यों डिफरेंट होता है, वो डिफ्रेंसिएशन ये थी कि इसमें होती है हेट्रोट्रॉफिक न्यूट्रिशन। हेट्रो का मतलब होता है परपोषी, परपोषी यानी कि अपने खाने के लिए दूसरों के ऊपर डिपेंडेंट रहते हैं। तो जो फंगस या कि कवक की जो स्टडी होती है, विज्ञान होता है, उसको कह देते हैं माइकोलॉजी। Fungi जो है ये यूकैरियोटिक ऑर्गेनिज्म है। यूकैरियोटिक से मतलब है कि जो इसका न्यूक्लियस यानी कि नाभिक है वो वेल डिफाइन है। इसमें सारे माइक्रो ऑर्गेनिजम्स आ जाएंगे, जैसे कि ईस्ट आ जाएगा, मोल्ड आ जाएंगे, मशरूम आ जाएंगे। मशरूम तो आपने खैर देख रखे हैं, कुछ ऐसी जैसी शेप होती है, right. Dead and decay matter पे जो सड़ा पड़ा होता है उसके ऊपर भी उग जाते हैं प्रॉपरली। मोल्ड भी आपने देख रखी है, अगर आपने कभी ब्रेड को नोटिस किया हो तो उसके ऊपर ग्रीन से कलर की टार्निश आ जाती है, क्योंकि वहाँ पे एक फंगस लग जाती है और फंगस का नाम है राइजोपस। वैसे ही यूनिसेल्यूलर यानी कि एक कोशीय Fungi भी होती है जिसका नाम है ईस्ट। ईस्ट का साइंटिफिक नेम देखोगे तो सैक्रोमाइसिस। सैक्रोमाइसिस के फर्मेंटेशन में बड़ा यूज़ होता है। जब भी किसी चीज़ को सड़ा के तो उसकी अल्कोहल वगैरह बनानी होती है तो वहाँ पे ईस्ट का यूज़ कर लेते हैं। वैसे ही बेकिंग करनी होती है, जैसे केक्स वगैरह बनते हैं तो उसमें भी ईस्ट डाल लेते हैं, फुलावट दे देता है। तो इस तरह से फंगस के हमने डिफरेंट फीचर्स देख लिए थे। और इसकी जो सेल वॉल होती है वो जनरली किसकी बनी होती है, तो made up of chitin. Chitin जो होते हैं ये शुगर के ही कॉम्प्लेक्सेस होते हैं, ठीक है। तो कुछ हद तक आपको फंगस का ऐसा जैसा स्ट्रक्चर दिखेगा। इसके अंदर नोटिस करो बड़े सारे स्पोर्स दिख रहे होंगे आपको, छोटे छोटे स्पोर्स दिख रहे हैं। और ये जो एनवेल्प है ना, this envelope, this envelope is known as sporangium, इसको बोलते हैं स्पोरेंजियम। जब ये मैच्योर हो जाता है तो ये जो स्पोरेंजियम है इसकी जो बाहर की लेयर है ये लेयर फट जाती है और इसमें से सारे स्पोर्स निकल जाते हैं। तभी तो ये फंगस जो होता है वो एक जगह से दूसरी जगह पे स्प्रेड कर जाता है। फंगल डिजीज़ भी एक जगह से दूसरी जगह पे स्प्रेड कर जाती है, क्योंकि जितने भी ये छोटे छोटे स्पोर्स निकलेंगे ये एक नया फंगस का जो भी कवक का प्लांट है, ट्री, ट्री तो नहीं होता, इसके प्लांट ही होते हैं, तो वो प्लांट जो है वो डेवलप कर देती है। तो that is the main feature of fungus. अब इसकी मोड ऑफ न्यूट्रिशन अगर देखें तो सबसे पहले आती है सैप्रोफिटिक। सैप्रोफिटिक का मतलब होता है मृतोपजीवी। मृतोपजीवी का मतलब है कि कोई चीज़ मृत है यानी कि डेड है और सड़ रही है साथ में, डेड एंड डिकेइंग है, तो उसके ऊपर भी उग जाएंगी ये, ठीक है। ये ऐसी टाइप की फंगस होती है जो मृतोपजीवी होती है, यानी कि डेड एंड डिके मैटर के ऊपर भी उग जाती है। एग्जाम्पल जाते हैं इस केस में, जैसे कि राइजोपस ब्रेड के ऊपर देखी थी, राइट, राइजोपस जो थी। पेनिसिलियम वैक्सीन बनाई थी, एक्सीडेंटली ये वैक्सीन डेवलप हुई थी अलेक्जेंडर का नाम आ जाता है। तो ये जो पेनिसिलियम है निमोनिया वगैरह के अगेंस्ट ये वैक्सीन यूज़ हो जाती है। एस्परगिलस, एस्परगिलस जो है ये एक तरह की मशरूम होती है, एडिबल है नेचर में। तो यू कैन सी कि डिफरेंट तरह के फंक्शन है। एक जगह पे आपने पॉजिटिव देख लिया जैसे कि पेनिसिलियम आ गया, नेगेटिव भी आपने देख लिया, ब्रेड को ख़राब कर रहा है राइजोपस। एस्परगिलस अगेन पॉजिटिव आपने पॉइंट देख लिया जिसमें हमने क्या बोला कि जो, अम, खा रहे हैं उस चीज़ को, ठीक है, मशरूम टाइप आ गई, उसको एडिबल है वो चीज़, तो इसको हम खाने की फॉर्म में यूज़ कर रहे हैं। वैसे ही पैरासिटिक भी हो सकते हैं। पैरासिटिक का क्या मतलब होता है? पैरासिटिक का मतलब होता है परजीवी। परजीवी का मतलब है कि किसी दूसरे जीव के ऊपर रहना। एग्जाम्पल देख लेते हैं कि होता क्या है कि ये दूसरे ऑर्गेनिज्म से अपना फूड अटेन करते हैं। इसको आप कैसे समझ सकते हो? जैसे कोई ह्यूमन बीइंग है, उसके सर में पड़ी हैं जुएं, तो जो जुएं पड़ती हैं तो जुएं क्या करती हैं, अपना नरिशमेंट ह्यूमन बीइंग के सर से ही ले रही हैं। तो वहाँ पे जो ह्यूमन बीइंग है वो होस्ट की तरह एक्ट कर रहा है, मतलब ये होस्ट क्या है, ये पूरा न्यूट्रिशन से भरा हुआ है और उसके ऊपर कौन रह रहा है, पैरासाइट रह रहा है। और पैरासाइट कौन सा है, पैरासाइट आ जाता है यहाँ पे जुएं। तो उसी तरह से जो कवक होती है ये भी दूसरे लिविंग ऑर्गेनिज्म के ऊपर रह के अपना नरिशमेंट अटेन कर सकती है। वो प्लांट हो सकते हैं, एनिमल हो सकते हैं, और वहाँ से अपना नरिशमेंट अटेन कर लेती हैं। बहुत सारे एग्जाम्पल है। प्यूसीनिया, प्यूसीनिया आपने सुना होगा वीट रस्ट के बारे में। जो वीट होती है, गेहूँ होती है, उसके पत्ते के ऊपर ऐसे होता है ना, उसका पत्ता पैरेलल विनेशन हो रखी होती है क्योंकि मोनोकॉट है। तो ये जो वीट होती है इसके ऊपर हम देखते हैं कि क्या होता है कि कवक डेवलप कर जाती है। तो that is again example of parasitic mode of nutrition in case of, uh, your plants. Symbiotic भी देखा था हमने। सिम्बायोटिक में क्या देखा था, याद करो, ब्लू ग्रीन एल्गी थी, एक फंगस थी, ठीक है, ये दोनों मिक्स करके और इन्होंने बना दिया लाइकेन। जहाँ पे ब्लू ग्रीन एल्गी तो ऑटोट्रॉफिक थी, यानी कि स्वपोषी थी, अपना खाना खुद बना रही थी, पर जो फंगस थी वो सिर्फ इसको शेल्टर प्रोवाइड कर रही थी। तो एक ने बोला तुम मुझे शेल्टर दो, मैं तुम्हें खाना दूंगी, ठीक है, ये वाली जो एसोसिएशन थी इसको हमने बोल दिया था लाइकेन। तो इंटरडिपेंडेंट थे एक दूसरे की तरह। उसी तरह से एक और एग्जाम्पल है माइकोराइजा। माइकोराइजा के केस में क्या होता है, जो आपके बड़े-बड़े प्लांट्स होते हैं इस तरह से, इनकी जो रूट्स होती हैं, हायर प्लांट्स की जो रूट्स होती हैं, वहाँ पे फंगस डेपोजिट कर जाता है, सॉरी लाइकेन जो है वो यहाँ पे डेपोजिट कर जाते हैं, और ये, अ, सॉरी फंगस जो होती है वो डेपोजिट कर जाती है। तो माइको का मतलब होता है फंगस एंड राइजा का मतलब होता है रूट्स, ठीक है। तो फंगस और रूट्स की जब एसोसिएशन होती है तो उस टाइप को बोल देते हैं माइकोराइजा। यहाँ पे अगेन फंगस ने क्या किया, शेल्टर लिया, और प्लांट तो बना ही रहा है अपना फूड, तो वहाँ से नरिशमेंट अटेन कर लेगा। तो ये कुछ मोड ऑफ न्यूट्रिशन है जो कि हमें फंगस में देखने को मिल जाती हैं। Now this is how Puccinia acts on the जो गेहूं का प्लांट होता है, ठीक है, ये देख सकते हो आप, पैरेलल विनेशन हो रखी है प्रॉपर, और ये जो ऑरेंज ऑरेंज कलर दिख रहा है हमें, ये दैट इज द प्यूसीनिया। तो इस तरह से ये डिफरेंट एग्जाम्पल्स आपको मिल जाते हैं फंगस के केस में।
ये देखो, ये सारी जो है ये फंगस ही तो ग्रो कर रखी है। कई बार पेड़ भी गिरे होते हैं, उसके ऊपर आपको वाइट कलर के ऐसे मासिस दिख जाएंगे, वो भी फंगस होती है। दिस इज़, ये होती है आपकी गुच्ची, हाईली न्यूट्रिशन से फिल्ड होती है और महंगी बिकती है। किलो के हिसाब से देखोगे तो लगभग बीस हज़ार रुपये की ये बिकती है पर के जी, तो काफ़ी ह्यूज कॉस्ट होती है। हिमालयन रीजन्स में ज़्यादा ग्रो करती है। वैसे ही ऐसे डेड जो प्लांट्स होते हैं उनके ऊपर भी कुछ फंगस आपको दिख जाएगी। ये वाली फंगस, ये मशरूम है, इसको आप खाते हो, ठीक है, एडिबल कैटेगरी में आ जाएगी। तो there are multiple things that are related to the fungus. वैसे गुच्ची का भी हमने देखा, गुच्ची हो गया, तो गुच्ची जो है वहाँ पे बहुत सारी आपकी फंगस ग्रो करती हैं, गुच्ची नाम दे दिया, ये जो आपने देखी ये वाली। तो ये क्या है, इसको जीआई टैग दे रखा है, ज्योग्राफिकल इंडिकेशन टैग इसको मिल रखा है। क्यों? क्योंकि एक तो बहुत ज़्यादा नरिशमेंट वाली है और इसको गुच्ची बोल देते हैं, मोरेल बोल देते हैं, और एटलीस्ट ट्वेंटी थाउजेंड पर केजी के हिसाब से ये बिकती है। लोकल फार्मर हो गए, ट्राइबल हो गए, वही लोग इनको कनेक्ट कलेक्ट करते हैं। और कलेक्ट करके आपको पता है जे के में सबसे ज़्यादा क्या चलता है, टूरिज्म भी चलता है। तो जब टूरिस्ट यहाँ पे जाते हैं, सेलिब्रिटी यहाँ पे जाते हैं, तो they love to eat that particular product, that is the guchchi. Rupees twenty thousand पर के जी की मिलती है ये। उसके बाद स्टडी कर लेते हैं एल्गी के बारे में। एल्गी जो होती है सारी जगह पे आपको मिलती है, शैवाल जिसको हम बोल देते हैं। कहाँ कहाँ पे मिल सकती है? ज़मीन के ऊपर जहाँ पे वाटर की अवेलेबिलिटी है, यानी कि एरिया अगर मॉइस्ट है वहाँ पे मिलेगी, रिवर्स के अंदर मिल जाती है, पॉन्ड्स के अंदर मिल जाती है, ब्रैकिश वाटर यानी कि अगर सॉल्ट वाली कंडीशन है वहाँ पे भी मिल जाएगी, और इवन स्नो पे भी मिल जाती है। आप न्यूज़ आर्टिकल सुनते रहते हो कि स्नो के ऊपर इस तरह की एल्गी जो है वो फाइंड आउट करी गई। तो ये हर जगह आपको एल्गी जो है वो मिल जाती है, शैवाल जो है वो हर जगह पर आपको मिल जाता है। यूजुअली ग्रीन कलर का होता है, पर इनको हम डिफरेंट वैरायटी ऑफ कलर्स में देख सकते हैं। फॉर इंस्टेंस एग्जांपल के लिए एल्गी अगर स्नो के ऊपर रह रही है तो उसके ऊपर रेड कलर का पिगमेंट होता है, जैसे रेडिश होती है, कैरेट होती है, सॉरी आपकी कैरेट जो होती है, गाजर जो होती है ना, वो रेड कलर की होती है। क्यों होती है? बिकॉज इसके अंदर रेड कलर का एक पिगमेंट प्रेजेंट होता है और उसको हम बोलते हैं कैरोटीन या फिर बोल देते हैं कैरोटेनॉइड। ठीक है, तो ये जो कैरोटीन है या कैरोटेनॉइड है ये रेड कलर प्रोवाइड करता है। इसी वजह से जब स्नो के ऊपर ये एल्गी प्रेजेंट होती है तो स्नो पे हमें रेड कलर दिखाई देता है। और कईयों के अंदर क्लोरोफिल भी मिल जाएगा, तो उसके बेसिस पे भी इनके हम डिफरेंट डिफरेंट नाम दे देते हैं। जैसे जनरली जो आपको ग्रीन कलर की दिखती है उसको हम बोल देते हैं क्लोरोफाइसे। अब फाइसे कैसे याद रखोगे? क्योंकि जो फाइकोलॉजी होती है, P H Y C O L O G Y, phycology होती है, it involve the study of algae. कोई भी टाइप की एल्गी हो उसकी हम स्टडी करते हैं अंडर द फाइकोलॉजी। जैसे माइकोलॉजी पढ़ा ना फंगस के लिए, वैसे ही। तो एल्गी जो होती है इसकी मोड ऑफ न्यूट्रिशन यानी कि खाने की जो प्रोसेस रहती है वो डिफरेंट टाइप की हो सकती है। नंबर वन इज़ ऑटोट्रॉफिक, यानी कि ये स्वपोषी होती हैं, अपना खाना खुद बनाती हैं। हेट्रोट्रॉफिक यानी कि परपोषी होते हैं, यानी कि अपने खाने के लिए दूसरों के ऊपर डिपेंडेंट रहते हैं। और एक आते हैं मिक्सोट्रॉफिक। मिक्सोट्रॉफिक के केस में क्या होता है, ये अपनी बॉडी के अंदर कार्बोहाइड्रेट, प्रोटीन, लिपिड, फैट ये सब स्टोर कर लेते हैं और कार्बन डाइऑक्साइड और ऑर्गेनिक कार्बन वगैरह यूज़ करके मैन्युफैक्चरिंग भी कर लेते हैं। तो एल्गी जो है यहाँ पे ऑटो भी मिल जाएगी और हेट्रो भी मिल जाएगी, ठीक है। तो दोनों टाइप की मिल जाती हैं जनरली। ऑटोट्रॉफिक की बात करें तो नॉर्मली जो प्रकाश संश्लेषण हमने पढ़ा था, फोटोसिंथेसिस हमने पढ़ी थी, वहाँ पे ये सनलाइट का यूज़ करते हैं, कार्बन डाइऑक्साइड, वाटर और वही प्रोसेस चलती है सेम जो हमने देखी थी पहले के लेक्चर्स में, C six H twelve O six बन के आ जाता है। वैसे ही कार्बोहाइड्रेट्स ये बना देते हैं। तो ये जो ग्लूकोज है एक तरह का कार्ब ही है, शुगर ही है, ठीक है, सेकेराइड ही है। फिर उसके बाद आती है हेट्रोट्रॉफिक। तो यहाँ पे स्मॉल ऑर्गेनिक मॉलिक्यूल्स का ये यूज़ करके ऑयल, प्रोटीन, फैट वगैरह डेवलप कर देते हैं। वैसे मिक्सोट्रॉफिक आती है, यहाँ पे कार्बन डाइऑक्साइड, ऑर्गेनिक कार्बन, इन सब चीज़ों का यूज़ करके खाना स्टोर कर लेते हैं in the form of carbohydrate, protein, lipid and fat. तो जब इनको खाना नहीं बनाना होता तो they act like a heterotrophy, और जब खाना बना रहे होते हैं तो they act like a autotrophic, यानी स्वपोषी। उसके बाद आती है कलर के बेसिस पे इसकी बड़ी सारी टाइप हो सकती हैं। For example red algae, now red दिखेगी ये, और ये बेंथिक होती है, यानी कि जब जो आपकी बेंथिक मतलब जो ओशन वगैरह का बेस होता है जाके वहाँ पे बहुत ज़्यादा मिलती हैं, काफ़ी बड़ी होती हैं साइज़ में, मैक्रो। रोडोफाइसी भी इसको बोल देते हैं, रोडोफाइसी। रोडोफाइसी का मतलब है रोडो यानी ये रेड कलर आ जाएगा, फाइसी आ जाएगा यहाँ पे आपका एल्गी। उसके बाद आती है ग्रीन एल्गी। ग्रीन एल्गी के अंदर जस्ट बिकॉज क्लोरोफिल प्रेजेंट होता है तो नाम पड़ गया Chlorophyceae. Phyceae involve the study of algae. तो क्लोरो मतलब क्लोरोफिल, क्लोरोफिल प्रेजेंट है, और अगर क्लोरोफिल प्रेजेंट है तो इसका मतलब ये फोटोसिंथेसिस करेंगी, अपना खाना खुद बनाएंगी। फ्रेश वाटर में जनरली आप इनको देख लेते हो। फिर आ जाती है ब्राउन एल्गी। ब्राउन एल्गी भी बेंथिक होती है। जो ये आपको पीछे इमेज दिखी ना, ये जो बड़ी बड़ी एल्गी दिख रही है, दे आर बेसिकली कैल्प्स, इनको कैल्प्स बोलते हैं, सी वीड्स होते हैं एक तरह के, कैल्प्स हैं ये स्पेसिफिकली। ये जो बड़ी बड़ी आपको यहाँ पे एल्गी दिख रही है, सेवरल फीट्स तक ये चली जाती है। Even there is a movie that is Harry Potter, उसमें वो कुछ स्वॉर्ड वगैरह जब सर्च करते हैं तो वहाँ पे भी कैल्प्स का बहुत ज़्यादा दिखाया गया है। तो ये जो कैल्प्स होती हैं ये ब्राउन एल्गी की कैटेगरी में आ जाती हैं, काफ़ी बड़ी साइज़ की होती है और ये मरीन में ही आपको मिलेंगी। जनरली आपको समंदर वगैरह और जो महासागर होते हैं उनमें मिल जाती है। वैसे फिर हमने पढ़े थे डायटम्स। डायटम्स अगर आपको याद हो, इनकी जो वॉल थी वो बनी थी किसकी, सिलिका की। इनकी पूरी बॉडी के ऊपर छोटे छोटे छेद थे जिसकी हेल्प से ये अपना नरिशमेंट ले लेते हैं, कोई चीज़ बाहर फेंकनी है उसको फेंक देते हैं। ब्लू ग्रीन एल्गी हमने देख ली थी, ये नाइट्रोजन फिक्सेशन में भी हेल्प करती है, जैसे कि एनाबियाना हमने देखा। डाइनोफ्लैजेलेट, डाइनोफ्लैजेलेट जो होते हैं वो टॉक्सिक होते हैं। डाइनोफ्लैजेलेट वही हैं जो रेड कलर प्रोड्यूस कर रहे थे सी के ऊपर, रेड टाइड जिसको हमने दर्जा दे दिया था, राइट। फिर कुछ ब्लू टाइड का हमने दर्जा दे रखा था। तो रेड टाइड किसकी वजह से होते थे, गोनियोलक्स। तो गोनियोलक्स अगर पूछ लिया जाए क्या है तो ये डाइनोफ्लैजेलेट है। वैसे ही ब्लू टाइड का अगर एग्जाम्पल पूछ लिया जाए आपसे तो इसका आ जाता है नॉक्टिल्यूका, ये ब्लू कलर जो है वो प्रोड्यूस करता है। तो डाइनोफ्लैजेलेट भी बहुत सारे होते हैं।
अब जो एल्गी है इनकी भी बड़ी ज़्यादा बेनिफिशियल एक्टिविटीज़ हैं, जैसे कि जो क्लोरेला है ना, अगर फोटोसिंथेसिस के बारे में बेटर अंडरस्टैंडिंग करनी हो किसी को तो उसमें यूज़ करा जाता है क्लोरेला, ये एल्गी की ही एक टाइप है। और इसके अलावा क्लोरेला हो गया, लेमिनेरिया हो गया, सेरगेसम, एंट्रोमॉर्फा, ये जो होती है इनको एज अ फूड भी यूज़ किया जाता है। जितने भी आपके कोस्टल एरियाज होते हैं जहाँ भी एल्गी प्रेवलेंट होती है वहाँ भी इसको एज अ फूड यूज़ किया जा रहा है, तो हो गया ना प्लस पॉइंट। उसके अलावा एक एगार एगार करके एल्गी होती है जिसको हम एक्सट्रैक्ट करते हैं फ्रॉम द ग्रेसिलेरिया और जेलिडेलिया और इवन जायजेटिना। तो एगार एगार इसे ऑब्टेन करते हैं। जो सेल वॉल मटेरियल है वो इस एगार का क्या यूज़ रहता है, जैसे आपकी लैब्स के अंदर आपने सुना होता है कि कटिंग करनी है, किस चीज़ की कटिंग करनी है, पीसीआर होता है एक पॉलीमरेज चेन रिएक्शन, जिसकी हेल्प से हम डीएनए का नंबर इंक्रीज़ कर सकते हैं, बड़ा ज़्यादा नंबर इंक्रीज़ कर दिया जाता है। तो जब इसको हम कलेक्ट करते हैं ना तो एक जेली लाइक सब्सटेंस होता है जिसको बोलते हैं एगार एगार, क्योंकि ये डीएनए के साथ रिएक्ट नहीं करता, केमिकली रिएक्ट नहीं करता, और फिर डीएनए को हम पीसेस में कट कर लेते हैं, like you cut the cake, ठीक है, तो उस तरह से कट कर लेते हैं। तो माइक्रोबायोलॉजी जो लैब होती है उनके अंदर यूज़ कर लेते हैं। इवन जो कैंड फूड होता है उसको प्रिजर्व करने के लिए यूज़ किया जाता है, कॉस्मेटिक्स में यूज़ हो रहा है, टेक्सटाइल पेपर इंडस्ट्री में यूज़ हो रहा है। तो अगेन यू कैन सी कि कितने ज़्यादा बेनिफिट्स हैं आपके एल्गी के। उसके बाद एक और एल्गी की टाइप है जिसका नाम है कॉन्ड्रस क्रिस्पस। इसके, इसका जो यूज़ रहता है कॉन्ड्रस क्रिस्पस का, कैरागीनन नाम से ये बिकता है, कैरागीनन। तो ये टूथपेस्ट वगैरह प्रिपेयर करने में हेल्प करता है, ठीक है। टूथपेस्ट जो होता है वो इससे बनाया जाता है, पेंट्स में इसको यूज़ किया जाता है, इवन इसको एज अ ब्लड कोएगुलेंट की तरह यूज़ कर, करा जाता है। मान लो यहाँ पे किसी का ये हाथ है, हाथ पे इंजरी हो जाती है तो उसका खून रोकने के लिए as a anti coagulant agar agar को यूज़ कर लिया जाता है। एंटीसेप्टिक वगैरह में ये पड़ा होता है। तो वो सारी जगह भी आप देख सकते हो कि एल्गी का कितना ज़्यादा यूज़ है। वैसे ही आपकी लेमिनेरिया है, एस्कोफाइलम है, अगेन एल्गी के ही एग्जाम्पल हैं। तो इसको बेचा जाता है एल्जीनेट की फॉर्म में। आइसक्रीम होगी, पेंट्स, फ्लेम प्रूफ फैब्रिक, मतलब आग, जैसे कहीं पे आग लगी है तो वो जो कपड़े बने होते हैं that is made up of flame proof fabrics, तो वो क्या होता है यहाँ पे, वहाँ पे भी एल्जीनेट का यूज़ किया जाता है। लेमिनेरिया, सेरगेसम, एस्कोफाइलम, फ्यूकस, इनको एज अ फॉडर भी यूज़ किया जाता है, यानी कि चारे की तरह भी यूज़ किया जाता है। उसके बाद आते हैं डायटम, सिली सिलीशियस फ्रस्ट्यूल्स होते हैं इनकी बॉडी पे, जब इनकी डेथ हो जाती है तो ये बना देते हैं डायटमेशियस अर्थ, याद है ना लास्ट लेक्चर में ये पढ़ा था। तो इनको यूज़ करा जाता है as a water filter, insulating material की तरह भी इसको यूज़ किया जाता है, ठीक है, कंक्रीटिंग में यूज़ किया जाता है, रबर मैन्युफैक्चरिंग में यूज़ किया जाता है। तो there are so many uses of algae. Lithophyllum, Chara, Fucus, ये भी क्या हैं, ये सारे एल्गी हैं, इनको फर्टिलाइज़र में यूज़ किया जा रहा है, खाद वगैरह में यूज़ किया जा रहा है। अगेन क्लोरेला, सेंडिस्मस, क्लेमाइडोमोनास, इनको सीवेज ट्रीटमेंट में यूज़ किया जा रहा है। और इवन जहाँ पे ये ग्रो करते हैं वहाँ पे रिप्रेजेंट होता है कि जो पॉल्यूशन का लेवल है वो बहुत कम है, यानी कि एयर क्वालिटी इज़ गुड। पर जहाँ पे ये एबसेंट होते हैं तो अगेन रिप्रेजेंट कि वहाँ पे पॉल्यूशन बहुत ज़्यादा इंक्रीज़ कर चुका है। फिर आता है Cephaloreus virescens, red rust of coffee, coffee के पत्तों के ऊपर रेड कलर की रस्ट जम जाती है। तो यहाँ पे ये देख रहे हैं हम क्या हो रहा है, नेगेटिव इम्पैक्ट भी देखने को मिल रहा है, हार्मफुल एक्टिविटी भी देखने को मिल रही है।
Now algae and fungi के बीच में हम एक डिफरेंस भी देख सकते हैं। ये जो टर्म है ये कहाँ से ओरिजिनेट करी, तो एक लेटिन टर्म है एल्गी आपकी, और इसका मतलब होता है सी वीड, ठीक है, यानी कि वीड क्या होता है, अनवांटेड चीज़ होती है जो कि कहीं पे भी उग रही है। ये कहाँ पे उग रही है, स्पेशली पानी के अंदर उग रही है। और एल्गी जो होती है वो प्रोटिस्टा किंगडम से बिलोंग करती है। एल्गी ऑटोट्रॉफिक ऑर्गेनिज्म है, यानी कि अपना खाना खुद प्रिपेयर कर लेती है। स्ट्रिक्टली एग्जिस्ट करती है in the bodies of water और the environment with high moisture content. ये पैरासिटिक नहीं होती, यानी कि दूसरे ऑर्गेनिज्म के ऊपर नहीं उगती। जबकि फंगस की बात करें, ये भी लेटिन वर्ड है। Study of fungus is known as mycology, और वहाँ पे एल्गी की स्टडी को हमने बोला था फाइकोलॉजी, ठीक है। तो ये जो Fungi होती है इसको हम किंगडम प्रोटिस्टा में ही रखते हैं, ठीक है। एक टाइम था जब इसको किंगडम प्रोटिस्टा में रखा था, बट अब कहाँ पे रखा है, किंगडम फंगस, क्योंकि हमने कुछ डिफरेंसेस देखे थे, तो जिस वजह से हमने इसको शिफ्ट कर दिया था into the kingdom fungi. Heterotrophic होते हैं, यानी कि अपने खाने के लिए दूसरों के ऊपर डिपेंडेंट रहते हैं। और ज़्यादा फेवरेट चीज़ क्या होती है इनकी, सैप्रोफिटिक, यानी कि मृतोपजीवी, यानी कि डेड एंड डिगे के ऊपर ये अपना सर्वाइवल कर लेते हैं आराम से, वहाँ से नरिशमेंट ले लेते हैं। डेजर्ट्स, रेगिस्तान में मिल जाएगी आपको, इवन फ्रिजिड जहाँ पे ठंडा एनवायरनमेंट है वहाँ पे भी मिल जाती है। कुछ फॉर्म जैसे कि हमने क्या देखा, प्यूसीनिया देखी थी ना, प्यूसीनिया जैसी फॉर्म्स जो थी ये क्या थी, ये पैरासिटिक थी नेचर में। अब वायरस देखेंगे, पर देखेंगे इन द अपकमिंग वीडियो, काफ़ी डिटेल में देखेंगे इसको, इसकी हिस्ट्री एंड ऑल, क्वेश्चन क्या क्या पूछे गए हैं वो भी देखेंगे। अभी के लिए इतना ही। If you like the video do like and share as well as subscribe the channel. You can also join the Telegram session app where जहाँ पे हमने क्वेश्चंस प्लेस करे होते हैं ऑन संडे, तो you can solve them and अपना थोड़ा चेक कर सकते हो कि कितना आपको याद रही हैं चीज़ें। So that's all for today. Thank you everyone. Have a nice day. Keep studying, keep watching.